नमस्कार। बी एस सिक्स सेमेस्टर के फर्स्ट यूनिट के लिए फर्स्ट पेपर के लिए मैं पहले कई वीडियोस अपलोड कर चुकी हूँ। आज की इस वीडियो में हम unit 1st का जो पहला टॉपिक है हमारा Hind Swaraj, यानी Mahatma Gandhi की एक पुस्तक है जिसका नाम है Hind Swaraj या फिर इंडियन होम रूल। तो उसके दो चैप्टर्स आपके सिलेबस में हैं फर्स्ट यूनिट में, आज उनके बारे में जानते हैं। आज की इस वीडियो में जो आप पढ़ेंगे अबाउट the author यानी Mahatma Gandhi के बारे में थोड़ा सा जानेंगे, अबाउट the work यानी कि Hind Swaraj या इंडियन होम रूल इस पुस्तक के बारे में थोड़ा जानेंगे, summary हम देखेंगे Hind Swaraj की। टेक्स्ट जो आपके सिलेबस में है इस बुक के केवल दो चैप्टर्स आपके सिलेबस में हैं, चैप्टर 17 और चैप्टर 18। ये ज़रूर आपको ध्यान रखना है कि जो चैप्टर 17 है उसका टाइटल है पैसिव रेजिस्टेंस और जो चैप्टर 18 है उसका टाइटल है एजुकेशन। ये दोनों चैप्टर्स मैं पूरे कराऊँगी, लेकिन अगले वीडियो में। आज हम सिर्फ इसकी summary देखेंगे और questions देखेंगे। तो questions में जो पॉसिबल questions आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, जिसमें सबसे पहला है what do you understand by passive resistance as stated in Hind Swaraj और इंडियन होम रूल। यानी ये जो किताब है इंडियन होम रूल या फिर Hind Swaraj, उसमें पैसिव रेजिस्टेंस, पैसिव माने निष्क्रिय होता है और रेजिस्टेंस प्रतिरोध होता है, तो निष्क्रिय प्रतिरोध या फिर सविनय अवज्ञा, सिविल डिसोबीडियंस भी उसके लिए यूज होता है शब्द। तो इससे आपका क्या तात्पर्य है या इससे आप क्या समझते हैं, ये क्वेश्चन आपसे लॉन्ग आंसर टाइप questions में भी पूछा जा सकता है, शॉर्ट आंसर टाइप questions में भी पूछा जा सकता है और very short answer type questions में भी पूछा जा सकता है। तो किसी भी तरीके से ये क्वेश्चन आ सकता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम देखेंगे, write a note on the Gandhian concept of Swaraj in education. तो जो एक और चैप्टर है एजुकेशन, तो उसमें गांधी जी स्वराज के बारे में क्या कहते हैं, उनका क्या कंसेप्ट है, उनका क्या ख्याल है, उनका क्या विचार है, इसके बारे में देखेंगे। और जो पॉसिबल क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में, critically analyse the Gandhian concept of Swaraj, यानी गांधी जी का जो कंसेप्ट है, जो सिद्धांत है स्वराज का, उसको क्रिटिकली यानी आलोचनात्मक रूप से एनालाइज का मतलब होता है विश्लेषण करना, तो विश्लेषण उसका कीजिए। फिर और जो क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, write a life sketch of Gandhi ji, Gandhi ji की लाइफ के बारे में पूछा जा सकता है। डिस्क्राइब गांधीज एजुकेशनल थॉट्स, गांधी जी के शिक्षा के बारे में क्या ख्याल हैं, क्या विचार हैं, उनको डिस्कस कीजिए या डिस्क्राइब कीजिए, उनका वर्णन कीजिए, ये आपसे पूछा जा सकता है। Objective type questions, multiple choice questions या फिर very short answer type questions, ये एग्जाम में हमेशा आते ही हैं। इस बार तो जो फिफ्थ सेमेस्टर का एग्ज़ाम हुआ है वो पूरा ही ऑब्जेक्टिव टाइप हुआ है, लेकिन अगली बार कैसा एग्ज़ाम होगा क्योंकि पैटर्न चेंज होता रहता है, तो ऑब्जेक्टिव टाइप questions फिर भी इम्पोर्टेंट रहते ही हैं। अगर डिस्क्रिप्टिव एग्ज़ाम होता है तो भी उसमें जो पहली यूनिट होती है, पहला जो सेक्शन होता है, ए सेक्शन होता है, उसमें मल्टीपल चॉइस questions आते ही हैं। तो कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप questions भी हम इसी वीडियो में देखेंगे। यूँ तो गांधी जी के बारे में आप सभी जानते ही होंगे, भारत का कोई भी निवासी ऐसा नहीं है जो Mahatma Gandhi जी के बारे में ना जानता हो और डिटेल में ना जानता हो। मैंने भी कई वीडियोस गांधी जी के ऊपर अपलोड किए हैं। अभी हाल ही में बर्ट्रेंड रसल का एक काफ़ी वॉल्यूमनस निबंध था, बहुत लंबा निबंध था, रिफ्लेक्शंस ऑन गांधी, वो मैंने अपलोड किया था, आपको फुर्सत मिले तो देख लीजिएगा। तो फिर भी यहाँ हम संक्षेप में ब्रीफली जान लेते हैं about the author. Mohandas Karamchand Gandhi was a lawyer, nationalist and political ethicist and president of the Indian National Congress 1925 to 24 to 25। यानी Mahatma Gandhi जी एक वकील थे, नेशनलिस्ट माने राष्ट्रवादी थे, पॉलिटिकल एथिसिस्ट, पॉलिटिकल माने होता है राजनीतिक और एथिसिस्ट माने नैतिकतावादी, तो वो राजनीतिक नैतिकतावादी थे, यानी राजनीति में नैतिकता को महत्व देते थे। And president of the Indian National Congress और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष रहे 1924-25 में। ही वॉज बॉर्न, वो पैदा हुए थे ऑन सेकेंड अक्टूबर, दो अक्टूबर को गांधी जयंती हम मनाते हैं, आप सभी जानते हैं, अठारह सौ उनहत्तर, एटीन सिक्सटी नाइन में एट पोरबंदर गुजरात में। ये सारी डिटेल्स आप याद रखिएगा, मल्टीपल चॉइस questions में या very short answer type questions में ज़रूर पूछे जाएँगे। उनका डेट ऑफ बर्थ और डेट ऑफ बर्थ प्लेस भी याद रखना है आपको। His wife was Kasturba Gandhi, उनकी पत्नी का नाम कस्तूरबा गांधी था। His father was Karamchand Gandhi, पिता का नाम करमचंद गांधी था। And mother was Putlibai. The honorific Mahatma great soul, तो महात्मा का जो अर्थ होता है उसका महान आत्मा, तो उसको ब्रीफ में महात्मा कह दिया जाता है। तो ये जो उनको टाइटल मिला था वॉज फर्स्ट अप्लाइड, यानी पहली बार उनको पुकारा गया इस नाम से to him in South Africa, दक्षिण अफ्रीका में इन 1914। ही वॉज असैसिनेटेड, यानी उनकी हत्या हुई ऑन जनवरी 30, तो नाथूराम गोडसे के हाथों से उनकी हत्या हुई थी। उनका नाम भी आप चाहें तो याद रख सकते हैं। तीस जनवरी 1948 को, यानी आज़ादी के बाद, इन न्यू दिल्ली, नई दिल्ली में। हिज ऑटोबायोग्राफी, उनकी आत्मकथा है the story of my experiments with truth, जरूर याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये एमए में प्रेस्क्राइब्ड रहती है। उनकी आत्मकथा इज एन इमॉर्टल बुक, ये एक अमर पुस्तक है। एंड अ लीगेसी, लीगेसी माने विरासत होता है, फॉर एजेस टू कम, यानी आने वाले युगों के लिए ये पुस्तक अपने आप में एक विरासत है। फिर हम जानते हैं अबाउट द वर्क, यानी जो रचना आपके सिलेबस में है, Hind Swaraj और इंडियन होम रूल।
Is a book, ये एक पुस्तक है रिटन बाय मोहनदास करमचंद गांधी, जो मोहनदास करमचंद गांधी के द्वारा लिखी गई इन 1908, 1908 में। इट वॉज फर्स्ट पब्लिश्ड, ये पहली बार प्रकाशित हुई सीरियली यानी क्रमबद्ध तरीके से in the columns of Indian Opinion of South Africa. तो साउथ अफ्रीका से एक जर्नल निकलता था इंडियन ओपिनियन नाम से, तो उसमें प्रकाशित हुई और एडिटेड बाय गांधी जी। तो इस जर्नल के, इंडियन ओपिनियन जो जर्नल था उसके एडिटर संपादक गांधी जी स्वयं थे। देन इट वॉज पब्लिश्ड, फिर ये प्रकाशित हुई इन बुक फॉर्म यानी किताब के रूप में इन 1909, 1909 में। तो ये क्वेश्चन अगर आता है कि ये पुस्तक कब प्रकाशित हुई तो फिर आप 1909 ही लिखेंगे, क्योंकि सीरियली क्रमबद्ध तरीके से, यानी एक पार्ट अब आ गया, दूसरी पार्ट अगले दिन आ गया, अगली बार आ गया, तो वो सीरियली प्रकाशित हुई 1908 में, लेकिन बुक फॉर्म में 1909 में प्रकाशित हुई। Mahatma Gandhi wrote this book in his native language Gujarati. बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है आपके जानने के लिए कि ये पुस्तक मूलतः गांधी जी ने अपनी मातृभाषा गुजराती में लिखी थी। वाइल ट्रैवलिंग यानी यात्रा करते समय from London to South Africa, London से साउथ अफ्रीका की यात्रा में on the ship Kildonan Castle. तो इस जहाज में यात्रा करते वक्त, पानी का जहाज था, उन्होंने ये पुस्तक लिखी। The book is written in the form of a dialogue. ये जो किताब है एक डायलॉग की शक्ल में लिखी हुई है। डायलॉग माने संवाद होता है, दो लोग आपस में बात करते हैं तो उसको डायलॉग बोलते हैं। बिटवीन द टू कैरेक्टर्स यानी दो पात्र हैं जिनके बीच में बातचीत हो रही है। द रीडर एक तो पाठक है एंड द एडिटर और दूसरा संपादक है। The reader essentially serves as the typical Indian countryman. जो रीडर है यानी पाठक है वो कौन है? वो एक भारतीय व्यक्ति है यानी काल्पनिक है, लेकिन वो रिप्रेजेंट करता है सारे भारतीय लोगों को। Whom Gandhi would have been addressing with Hind Swaraj. तो गांधी जी एड्रेस कर रहे हैं, संबोधित करते कर रहे हैं भारतीय लोगों को Hind Swaraj के माध्यम से। The reader voices the common beliefs. तो जो रीडर नाम का पात्र है, पाठक जो है, वो वॉइसेस माने आवाज देता है या आवाज बनता है। द कॉमन बिलीफ्स जो सामान्य लोगों के विश्वास हैं, एंड आर्ग्यूमेंट्स और जो तर्क हैं ऑफ द टाइम उस समय के, कंसर्निंग इंडियन इंडिपेंडेंस यानी भारतीय स्वतंत्रता के संबंध में। उस वक्त आम लोगों की जो राय थी, धारणा थी, विश्वास थे, तो उनको आवाज देता है यानी उनका रिप्रेजेंटेशन करता है, प्रतिनिधित्व करता है ये रीडर। गांधी द एडिटर और जो दूसरा कैरेक्टर है वो हैं गांधी जो कि संपादक हैं। एक्सप्लेन्स वो समझाते हैं, व्याख्या करते हैं वाई कि क्यों दोज आर्ग्यूमेंट्स वो तर्क आर हैं फ्लॉड माने कमी है उनमें, गलत हैं and interjects his own arguments और वो उसके सामने अपने खुद के तर्क पेश करते हैं। As the editor Gandhi ji puts it यानी संपादक के रूप में गांधी जी कहते हैं इट इज़ माई ड्यूटी ये मेरा कर्तव्य है टू ट्राई कोशिश करना टू रिमूव यानी हटाने की, दूर करने की योर प्रेजुडिस तुम्हारे प्रेजुडिस माने पूर्वाग्रह होते हैं तो तुम्हारे मन में जो पूर्वाग्रह हैं, उनको हटाने की कोशिश करना मेरा कर्तव्य है। Gandhi ji had translated the book Gandhi ji ने इस पुस्तक का अनुवाद किया, यानी ये जो Hind Swaraj पुस्तक है, इसका अनुवाद किया इनटू इंग्लिश अंग्रेज़ी में for mister Callenbach mister Callenbach के लिए, यानी ये एक दोस्त थे मिस्टर कैलेनबैक गांधी जी के साउथ अफ्रीका में ये एक जीव थे, यहूदी थे और बहुत अच्छे दोस्त थे, इन्होंने काफ़ी पैसे वाले थे, रिच थे और इन्होंने काफ़ी ज़मीन वहाँ पर गांधी जी को दान में दी थी। कई एकड़ ज़मीन थी और जिसमें टॉलस्टॉय फार्म गांधी जी ने एक आश्रम बनाया था टॉलस्टॉय फार्म नाम से तो उस आश्रम के लिए ज़मीन इन्हीं ने दी थी कैलेनबैक ने। तो उनकी खातिर इन्होंने ट्रांसलेट किया। The Gujarati version was prescribed ये प्रेस्क्राइब तो जैसे आपके सिलेबस में प्रेस्क्राइब्ड है तो प्रेस्क्राइब तो नहीं किया गवर्नमेंट ने तो प्रोस्क्राइब यहाँ होना चाहिए पी आर ओ एस होना चाहिए, ये मिसप्रिंट है यहाँ पर। तो प्रेस्क्राइब का मतलब तो किसी के यानी आपके सिलेबस में लागू करना, प्रेस्क्राइब करना होता है, और प्रोस्क्राइब का मतलब बैन करना होता है। तो इनका जो गुजराती वर्जन था इस किताब का, वो प्रोस्क्राइब किया गया by the Bombay government, Bombay की सरकार के द्वारा उसको बैन कर दिया गया गांधी जी की इस किताब को। In answer to the Bombay government's action, अब जब बॉम्बे गवर्नमेंट ने ये एक्शन लिया गांधी जी के खिलाफ, उनकी किताब को बैन कर दिया, तो गांधी जी ने क्या किया, he publish the English translation, तो उन्होंने इंग्लिश ट्रांसलेशन को प्रकाशित कर दिया। अब भाई जब इंग्लिश में, जब गुजराती में कोई किताब आएगी तो उसको सिर्फ वो लोग पढ़ेंगे जो जिनको गुजराती भाषा आती है, लेकिन इंग्लिश में कोई किताब आएगी तो उसको तो पूरा देश पढ़ेगा, पूरा संसार पढ़ेगा, तो और ज्यादा पढ़ी गई फिर ये किताब। Gandhi ji wrote this book, Gandhi ji ने ये पुस्तक लिखी थी in answer to the Indian school of violence, यानी इन आंसर माने जवाब में, to the Indian school of violence, जो लोग हिमायत करते थे वायलेंस की, हिंसा की हिमायत करते थे कि भाई अंग्रेजों के खिलाफ हिंसा की जाएगी तभी अंग्रेज यहाँ से जाएँगे, तो हिंसा की वकालत करने वालों के जवाब में लिखी थी। And its prototype in South Africa, और प्रोटोटाइप एक आप रेप्लिका कह सकते हैं, रेप्लिकेशन कह सकते हैं। तो दक्षिण अफ्रीका में भी इस बात के मानने वाले कम नहीं थे, हिंसा के सपोर्टर कम नहीं थे, तो उनके जवाब में गांधी जी ने ये किताब लिखी थी।
ही फेल्ट उन्होंने महसूस किया that violence was no remedy कि हिंसा कोई रेमेडी नहीं है, कोई इलाज नहीं है फॉर इंडियाज इल्स यानी भारत की जो इल्स माने वैसे बीमारियाँ होती हैं तो यहाँ इल्स का मतलब परेशानियाँ। भारत की परेशानियों का कोई इलाज हिंसा नहीं है। एंड that और के हर सिविलाइजेशन सिविलाइजेशन रिक्वायर्ड उसकी सभ्यता को आवश्यकता थी द यूज़ प्रयोग की ऑफ़ अ डिफरेंट एक अलग तरीके के एंड हायर वेपन और उच्च कोटि के हथियार की फॉर सेल्फ प्रोटेक्शन यानी आत्मरक्षा के लिए। तो भारत को अगर अपनी सभ्यता, संस्कृति की या फिर स्वयं की रक्षा करनी है तो हिंसा का सहारा न लेकर एक और ऊँचे हथियार को अपनाना होगा। तो गांधी जी हिंसा से बड़ा हथियार अहिंसा को मानते थे। ही टीचेस वो सिखाते हैं the gospel of love. Gospel यानी पाठ आप कह सकते हैं, और लव प्रेम का तो गांधी जी प्रेम का पाठ पढ़ाते हैं in place of the gospel of hate यानी इन प्लेस ऑफ़ की जगह द गोस्पेल माने पाठ ऑफ़ हेट नफरत का, नफरत के पाठ की जगह वो प्रेम का पाठ पढ़ाते हैं। It replaces violence with self sacrifice it यानी कि उनकी जो किताब है या फिर उनका जो सबक है, उनकी, उनका जो सरमन है, वो रिप्लेस माने जगह देता है। Replaces violence with self sacrifice self sacrifice होती है अपने स्वयं को uh, कुर्बान कर देना। uh, आत्मत्याग बोलते हैं। तो हिंसा की बजाय आत्मत्याग को अपनाना चाहिए, ऐसा गांधी जी कहते हैं। It puts soul force against brute force soul force होती है आत्मिक शक्ति और ब्रूट फोर्स होती है ये जो जंगली ताकत है, यानी दूसरों पर हिंसा करना। ये तो जंगल राज होता है ना, जंगल में जो ज़्यादा ताकतवर जानवर है वो कमज़ोर जानवरों पर हमला करता है, तो वो ब्रूट फोर्स हुई। तो ब्रूट फोर्स की बजाय यानी जंगली ताकत की बजाय वो आत्मिक ताकत को तरजीह देते हैं। The book is a severe condemnation ये जो किताब है वो सीवियर माने कठोर, कटु या कड़वी, कंडेमनेशन होती है आलोचना ऑफ़ मॉडर्न सिविलाइजेशन, आधुनिक सभ्यता का की। तो गांधी जी ने अपनी इस किताब में आधुनिक सभ्यता की कटु आलोचना की है। ही फेल्ट, उन्होंने महसूस किया दैट के इफ़ इंडिया वुड डिस्कार्ड, अगर भारत डिस्कार्ड कर दे यानी अस्वीकार कर दे मॉडर्न सिविलाइजेशन, आधुनिक सभ्यता को, she could only gain, तो उसे केवल लाभ होगा बाय डूइंग सो, ऐसा करके।
इट वॉज़ हिज कन्विक्शन, उनका ये विश्वास था दैट के इफ़ इंडिया एडॉप्टेड, अगर भारत अपना ले द डॉक्ट्रिन ऑफ लव, प्रेम के सिद्धांत को as an active part, active माने सक्रिय, पार्ट माने अंग, एक सक्रिय अंग के रूप में ऑफ हर रिलीजन, अपने धर्म के, एंड इंट्रोड्यूस्ड इट, और उसको इंट्रोड्यूस कर दे यानी समाहित कर दे, शामिल कर दे इन हर पॉलिटिक्स, अपनी राजनीति में, स्वराज वुड डिसेंड, तो स्वराज प्राप्त होगा अपॉन इंडिया, भारत को, फ्रॉम हेवन, स्वर्ग से। तो गांधी जी का कहना था कि राजनीति में धर्म का समावेश होना चाहिए और प्रेम का समावेश होना चाहिए, किसी के विरोध में, किसी के खिलाफ नहीं होना चाहिए, हिंसा तो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। तो ये सारी उनकी प्रीचिंग्स हैं, ये सारे उनके सिद्धांत हैं जो उन्होंने इस किताब में दिए हैं। और अब चैप्टराइजेशन देखते हैं, और चैप्टर्स ज़रा ध्यान से आप पढ़िएगा इस किताब के। टोटल ट्वेंटी चैप्टर्स हैं। अच्छा, ये जो बुक है पूरी बुक गूगल पर अवेलेबल है और मुफ्त में अवेलेबल है, आप उसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं या ऑनलाइन पढ़ सकते हैं। आ, मैं जब अभी दूसरा वीडियो इस पर बनाऊंगी तो आपको दिखाऊंगी, वो वेबसाइट भी दिखाऊंगी आपको और बुक भी दिखाऊंगी। अब देखिए इस बुक के चैप्टर्स देखिए। The book consist of twenty chapters, तो इस किताब में कुल मिलाकर बीस अध्याय हैं। पहला अध्याय देखिए, the Congress and its officials, ये पहला अध्याय है कांग्रेस और उसके अधिकारीगण। दूसरा अध्याय देखिए, the partition of Bengal, Bengal का विभाजन। फिर तीसरा अध्याय है डिसकंटेंट एंड अनरेस्ट, डिसकंटेंट माने असंतोष होता है, अनरेस्ट बेचैनी होती है। व्हाट इज स्वराज, स्वराज क्या है, ये फोर्थ चैप्टर है। फिफ्थ चैप्टर देखिए, द कंडीशन ऑफ इंग्लैंड, यानी इंग्लैंड की स्थिति। फिर six chapter civilization, seventh chapter why was India lost, यानी भारत कैसे खो गया। आ, फिर अगला चैप्टर है द कंडीशन ऑफ इंडिया, भारत की स्थिति। फिर नाइन्थ चैप्टर देखिए, the condition of India continued, तो आगे भी कंडीशन ऑफ इंडिया और रेलवेज के बारे में इस चैप्टर में उन्होंने बात की है। और टेंथ चैप्टर है the condition of India continued, यही चैप्टर चल रहा है। The Hindus and the Mohammedans, तो यहाँ हिंदू और मुसलमानों के बारे में बात की है गांधी जी ने। फिर देखिए chapter eleven the condition of India continued, इसमें भी कंडीशन ऑफ इंडिया, भारत की स्थिति दिखाई गई है। लॉयर्स यानी यहाँ वकीलों के बारे में बात हुई है।
चैप्टर ट्वेल्व, बारहवें अध्याय में द कंडीशन ऑफ इंडिया, भारत की स्थिति ही चल रही है और यहाँ डॉक्टर्स के बारे में बात हुई है। फिर चैप्टर थर्टीन में व्हाट इज ट्रू सिविलाइजेशन, यानी सच्ची सभ्यता क्या है, इस बात पर डिस्कशन किया है। चैप्टर फोर्टीन में how can India become free, Bharat स्वतंत्र कैसे हो सकता है। चैप्टर फिफ्टीन इटली एंड इंडिया, तो इटली और इंडिया इनके, इनका कंपैरिजन और इनके अध्ययन हुआ है। फिर, अ, चैप्टर सिक्सटीन में ब्रूट फोर्स, यानी जो जंगली ताकत है जिसकी अभी बात हुई थी उसके बारे में उन्होंने बात की है। और फिर पैसिव रेजिस्टेंस जो आपके सिलेबस में है चैप्टर, और फिर चैप्टर एटीन, तो चैप्टर सेवनटीन और एटीन ज़रूर याद रखिएगा, अ, दोनों के टाइटल्स ज़रूर याद रखिएगा। चैप्टर एटीन का टाइटल है एजुकेशन, चैप्टर नाइनटीन का टाइटल है मशीनरी, और ट्वेंटियथ चैप्टर यानी लास्ट चैप्टर है कंक्लूजन यानी निष्कर्ष। अब देखते हैं summary, अ, इस किताब की। Hind Swaraj और Indian home rule comprises of twenty short chapters, छोटे छोटे चैप्टर्स हैं। टोटल किताब शायद नाइन्टी सिक्स पेज की है, अ, अगले वीडियो में हम देखेंगे ही उसको। और, अ, छोटे छोटे से चैप्टर दो आपके सिलेबस में है, वो डिटेल में हम पढ़ेंगे। फिर it is written in a dialogue form, तो डायलॉगिक फॉर्म में लिखी गई है, अ, संवाद के तरीके से लिखी गई है। Between the reader and the editor, ये आप पहले पढ़ चुके हैं, ऑफ अ जर्नल न्यूज़पेपर, तो एक जर्नल या न्यूज़पेपर के एडिटर, संपादक और रीडर के बीच में बातचीत हो रही है पूरी किताब में। The advantage of the dialogic form is that it provides the editor, here Gandhi, with an opportunity to discuss the entire gamut of issues with all their implications and intricacies. The advantage माने फायदा ऑफ द डायलॉगिक फॉर्म, यानी संवाद के रूप में ये किताब लिखी गई है। इसका फायदा ये है, uh, is that it provides, ये उपलब्ध कराती है, ये जो फॉर्म है द एडिटर यानी संपादक को, हियर गांधी जो कि यहाँ पर गांधी जी हैं, विद एन अपॉर्चुनिटी एक अवसर उपलब्ध कराती है, टू डिस्कस यानी बातचीत करने का, द एंटायर गैमट, गैमट आप स्कोप कह सकते हैं, तो जो एक पूरा स्कोप है ऑफ इश्यूज यानी विषयों का, विद ऑल देयर इम्प्लीकेशंस यानी उनके जितने भी निहितार्थ हैं, अ, इम्प्लीकेशन माने जो छुपा हुआ अर्थ होता है, निहित अर्थ होता है, और इंट्रिकेसीज होती हैं जटिलताएँ। तो बहुत सारे इश्यूज हैं, बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं, विषय हैं, और उनकी बहुत सारी जटिलताएँ हैं, बहुत सारे उनके छिपे हुए गूढ़ अर्थ हैं, तो उन सब पर बातचीत आराम से होती है डायलॉग फॉर्म में। एक बंदे ने सवाल पूछा, दूसरे ने जवाब दिया। ये सोक्रेटिस का भी तरीका था, अ, जो कि प्लेटो के डायलॉग्स आप पढ़ते हैं। अ, सोक्रेटिस ने खुद तो डायलॉग्स नहीं लिखे, लेकिन, अ, प्लेटो ने लिखे हैं। अ, तो वही ऑलमोस्ट फॉर्म यहाँ पर अडॉप्ट की गई है गांधी जी के द्वारा।
प्राइमरीली यानी प्रारंभिक तौर पर Hind Swaraj deals with two issues. Hind Swaraj दो विषयों से संबंधित है, यानी दो विषयों पर यहाँ बातचीत की गई है। ए जो पहला विषय है अ क्रिटिक, क्रिटिक माने आलोचना, ऑफ मॉडर्न सिविलाइजेशन, आधुनिक सभ्यता की आलोचना। दूसरा the nature and structure, nature प्रकृति होती है और स्ट्रक्चर यानी बनावट होती है, खाका होता है, ऑफ इंडियन स्वराज, भारतीय स्वराज की, एंड द मीन्स, और मीन्स माने संसाधन, एंड मेथड्स और तौर तरीके, टू अचीव इट, इसको प्राप्त करने के, क्योंकि जब ये पुस्तक लिखी गई तब भारत परतंत्र था। फिर देखिए malaise of modern civilization, malaise वही डिस्कम्फर्ट है, नाखुशी है। तो जो आधुनिक सभ्यता है उससे गांधी जी नाखुश हैं, उनको बिल्कुल पसंद नहीं है modern civilization. Gandhi's Hind Swaraj is primarily known for its trenchant critique of modern civilization. तो गांधी जी की पुस्तक Hind Swaraj is primarily known, यानी प्रारंभिक तौर पर जानी जाती है, फॉर इट्स ट्रेंचेंट, ट्रेंचेंट फिर वही मतलब कि कटु, क्रिटिक माने आलोचना, सीवियर क्रिटिसिज्म उन्होंने की है, ऑफ मॉडर्न सिविलाइजेशन, आधुनिक सभ्यता की कटु आलोचना के लिए ये किताब जानी जाती है। तो Mahatma Gandhi के मॉडर्न सिविलाइजेशन से रिलेटेड जो ख्याल हैं उन पर कोई भी क्वेश्चन आए आपको यही मैटर उसमें लिखना है। यानी ये क्वेश्चन आपसे ऐसे पूछा जा सकता है, what are the thoughts of Mahatma Gandhi about modern civilization, या what is the opinion of Mahatma Gandhi about modern civilization, या what does Mahatma Gandhi say about modern civilization. तो Mahatma Gandhi और मॉडर्न सिविलाइजेशन, ये शब्द अगर किसी क्वेश्चन में आए तो आपको यही मैटर उसमें लिखना है जो अभी आप पढ़ रहे हैं। In Hind Swaraj, he also dwells on the condition of India as it has developed under the British rule and tutelage. In Hind Swaraj, तो अपनी इस किताब में ही ऑल्सो ड्वेल्स, यानी वो इस पर भी विचार करते हैं on the condition of India, Bharat की जो स्थिति है, एज इट हैज़ डेवलप्ड, जैसी कि ये विकसित हुई है, अंडर द ब्रिटिश रूल, यानी अंग्रेजों के शासन में, एंड ट्यूटलाज का मतलब आप गार्जियनशिप कह सकते हैं, संरक्षण कह सकते हैं। तो अंग्रेजों के संरक्षण में जैसे विकसित हुई है उस पर विचार किया है, कैसी स्थिति चेंज हुई है, कंडीशंस कैसे चेंज हुई हैं, अंग्रेज़ों के आने से पहले क्या कंडीशंस थी और उनके जो शासनकाल है, उनका जो रूल है उस बीच कैसे कंडीशंस चेंज हुई हैं। He makes a basic formulation तो एक आधारभूत विचार वो रखते हैं that under the impact of the British rule के अंग्रेजी शासन के प्रभाव में India is turning into an irreligious country Bharat एक अधार्मिक देश बनता जा रहा है। He hastens to it hastens माने फिर वो जल्दी करते हैं ये बात कहने में that he is not thinking of any particular religion कि वो किसी खास धर्म के बारे में बात नहीं कर रहे हैं but rather of that religion बल्कि उस धर्म के बारे में विच अंडरलाइज ऑल रिलीजन्स जो कि सारे धर्मों में निहित है। We are turning away from God हम ईश्वर से दूर होते जा रहे हैं ही एड्स वो आगे जोड़ते हैं, आगे कहते हैं। He likens modern civilization to a mouse आधुनिक सभ्यता को वो कहते हैं एक चूहा। Gnawing our people while apparently soothing them gnawing जो कुतर रहा है आर पीपल हमारे लोगों को वाइल जबकि एपरेंटली यानी दिखावटी तौर पर सूदिंग देम वो उनको राहत दे रहा है। यानी लोगों को देखने में ये लग रहा है कि उनको राहत मिल रही है, उनको मज़े आ रहे हैं आधुनिक सभ्यता में, लेकिन वास्तव में ये जो सभ्यता है, आधुनिक सभ्यता, वो हमारे लोगों को कुतर रही है। Then he turns his moral gaze to some of major developments like railways and the emergence of new elite like lawyers and doctors. Then फिर ही टर्न्स वो घुमाते हैं his moral gaze यानी अपनी नैतिक दृष्टि to some of major developments यानी जो कुछ मुख्य विकास हुए हैं, कुछ नई परिस्थितियाँ बदली हैं लाइक रेलवेज जैसे कि रेलवे आई है। अठारह सौ तिरपन में भारत में railways I. And the emergence of the new elite emergence माने सामने आना, प्रादुर्भाव होना, पैदा होना। न्यू एलिट एलिट होता है भद्रजन होते हैं जो एक अपर क्लास होता है, उच्च वर्ग आप कह सकते हैं। तो जो नया उच्च वर्ग अस्तित्व में आया है लाइक लॉयर्स एंड डॉक्टर्स जिसमें कि वकील हैं और डॉक्टर लोग शामिल हैं। ऑल दीज डेवलपमेंट्स ये सारे विकास ही असर्ट्स वो कहते हैं have only led to the impoverishment of India कि इन सबने भारत को गरीब बनाया है। अकॉर्डिंग टू हिम उनके अनुसार railways have helped the British railway ने अंग्रेज़ों की मदद की है टू टाइटन यानी कसने में their grip उनकी पकड़ ओवर इंडिया भारत के ऊपर। तो भारत की ऊपर उनकी पकड़ और मज़बूत हो गई है रेलवेज की वजह से।
बिसाइड्स, इसके अलावा they have been also responsible for famines. ये जो अंग्रेज़ हैं वो फेमाइंस के लिए यानी भूखमरी के लिए भी जिम्मेदार हैं। तो आपको मालूम है कि भारत में आज़ादी से पहले कई बार दुर्भिक्ष आया था, यानी भूखमरी फैली थी। उन्नीस के बाद भारत में भूखमरी नहीं फैली है। हालाँकि एक दो बार गुजरात में थोड़ा सा लगा था कि भुखमरी है, लेकिन जैसे हर साल भुखमरी अंग्रेज़ों के ज़माने में हुआ करती थी, सेम वही ज़मीन है। और उस वक्त जनसंख्या 30 करोड़ थी, आज 130 करोड़ है और ज़्यादा ही है, 150 करोड़ है। लेकिन आज कोई भूखा नहीं है, ज़मीन उतनी ही है। उस वक्त 30 करोड़ लोगों का पेट नहीं भरता था। पेट इसलिए नहीं भरता था क्योंकि अंग्रेज़ लोग कंपेल करते थे, मजबूर करते थे किसानों को कैश क्रॉप्स उगाने के लिए, और वो सारी कैश क्रॉप्स इंग्लैंड चली जाती थी और भारत में जो फूड क्रॉप्स होती थी, अनाज नहीं पैदा करने देते थे किसानों को, तो इसलिए किसान भूखे मर जाते थे। तो इसके लिए अंग्रेज़ लोग जिम्मेदार थे फेमाइंस के लिए। एपिडेमिक्स, महामारियाँ फैलती थीं, हैजा से ही गांव के गांव खाली हो जाते थे, मलेरिया इस कदर फैलता था, गांव के गांव खाली हो जाते थे। और जो अंग्रेज़ सरकार थी वो कोई परवाह नहीं करती थी, अगर मर रहे हैं तो मरने दो, क्योंकि उनका मानना था कि दे ब्रीड लाइक रैबिट्स, यानी जो खरगोश हैं, खरगोशों की तरह औलादें पैदा करते हैं तो मरने दो। And other problems for the country, और दूसरी जो समस्याएं थीं हमारे भारत के लिए, उसके लिए अंग्रेज़ जिम्मेदार हैं, अंग्रेजी शासन जिम्मेदार है, ये गांधी जी का मानना था और जिम्मेदार थे भी। ही काउंटर्स द आर्ग्यूमेंट, एक जो तर्क दिया जाता था रेलवेज के बारे में कि भाई उन्होंने भारतीयों की भलाई के लिए रेल चलाई है, तो इस तर्क का वो प्रतिकार करते हैं। That railways have contributed to the growth of Indian nationalism, के भारतीय राष्ट्रवाद में सहयोग दिया है रेलवेज ने। ये इसका प्रतिवाद गांधी जी ये कहकर करते हैं that India had been a nation much before the British arrived, कि भैया अंग्रेजों के आने से बहुत समय पहले ही भारत अपने आप में एक राष्ट्र था। इन चैप्टर 11, ग्यारहवें अध्याय में ऑफ Hind Swaraj, Hind Swaraj के ही आर्ग्यूज, वो ये तर्क देते हैं दैट लॉयर्स हैव कंट्रीब्यूटेड, के वकीलों ने योगदान दिया है मोर ज्यादा टू द डिग्रेडेशन यानी पतन में ऑफ इंडिया, भारत के, तो भारत के पतन में ज्यादा योगदान है इन वकीलों का। बिसाइड्स, इसके अलावा they have accentuated the Hindu Muslim dissensions, Hindu मुसलमानों के बीच में जो झगड़े हैं, जो वैमनस्य है, वो इन लोगों ने उसको और प्रोमिनेंट किया है और बढ़ावा दिया है। भाई आपस में झगड़े होंगे तभी तो वकीलों का वो चलेगा, मतलब उनका रोजगार कहाँ से चलेगा, उनका पेट कहाँ से भरेगा अगर आप आपस में नहीं झगड़ेंगे तो मुकदमे कहाँ से आएंगे।
तो उन्होंने बढ़ावा दिया है। हेल्प द ब्रिटिश और अंग्रेज़ों की मदद की है टू कंसोलिडेट यानी सुदृढ़ बनाने में देयर पोजीशन अपनी स्थिति को एंड have sucked और उन्होंने चूसा है द ब्लड खून of the poor of India Bharat के गरीबों का। इन द नेक्स्ट चैप्टर अगले अध्याय में ही डिस्क्राइब्स वो वर्णन करते हैं how doctors have failed the Indian society कि उन्होंने डॉक्टर लोगों ने कैसे भारतीय समाज को असफल किया है। इन हिज ओपिनियन उनकी राय में doctors have been primarily responsible for making the people self indulgent यानी डॉक्टर्स इस बात के लिए जिम्मेदार हैं, लोगों को उन्होंने सेल्फ इंडल्जेंट बना दिया है। सेल्फ इंडल्जेंट यानी वो विलासिता में डूबे रहते हैं, मौज मस्ती में डूबे रहते हैं कि इलाज तो हो ही जाएगा। And taking less care of their bodies और अपनी शरीर का ख्याल कम रखते हैं। ही कंक्लूड्स वो निष्कर्ष निकालते हैं his critique जो उनकी आलोचना है ऑफ़ मॉडर्न सिविलाइजेशन आधुनिक सभ्यता की बाय कंपेयरिंग तुलना करके इट इसकी, यानी आधुनिक सभ्यता की तुलना वो किससे करते हैं? टू एन उपास्ट्री उपास्ट्री एक पेड़ होता है जिसका रस जहरीला होता है उसको एनटीआरएस टॉक्सिक एरिया बोलते हैं पेड़ को। तो उससे तुलना की है अ पॉइजनस प्लांट जो कि एक जहरीला पेड़ है विच डेस्ट्रॉयज जो कि नष्ट कर देता है ऑल लाइफ सारे जीवन को अराउंड इट जो उसके आसपास होता है। इन अनदर चैप्टर एक और अध्याय में of the Hind Swaraj Hind Swaraj के ही एग्जामिन्स वो निरीक्षण करते हैं द इंग्लिश एजुकेशनल सिस्टम जो अंग्रेज़ी शिक्षा पद्धति है इंट्रोड्यूस्ड इन इंडिया जो भारत में इंट्रोड्यूस की गई, लाई गई, स्थापित की गई and describes it as false education और उस शिक्षा पद्धति को वो झूठी शिक्षा करार देते हैं। फॉर हिम उनके लिए the basic aim of education शिक्षा का मूलभूत उद्देश्य शुड बी होना चाहिए टू ब्रिंग यानी पैदा करना आ, या लाना आर सेंसेस हमारी इंद्रियों को अंडर आर कंट्रोल हमारे नियंत्रण में हमारी इंद्रियों को हमारे नियंत्रण में लाना शिक्षा का मौलिक उद्देश्य होना चाहिए and to help imbibe ethical behaviour in our life और हमारे जीवन में हम नैतिक व्यवहार को अपनाएँ ये शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए। ही अटैक्स वो आक्रमण करते हैं या आलोचना करते हैं द न्यूली एमर्ज्ड एलीट जो नया नया पैदा हुआ है उच्च वर्ग, उसकी आलोचना करते हैं। अब बाय प्रोडक्ट जो कि एक बाय प्रोडक्ट है, यानी एक तो मेन प्रोडक्ट होता है, एक साथ में जो चीज़ पैदा हो जाती है, उप उत्पाद बोल सकते हैं आप, सह उत्पाद बोल सकते हैं of the Macaulay system of education तो लॉर्ड मैकॉले ने जो शिक्षा व्यवस्था यहाँ लागू की, उसका एक बाय प्रोडक्ट था उच्च वर्ग नया नया पैदा हुआ as they have enslaved India क्योंकि उन्होंने इस शिक्षा के माध्यम से भारत को गुलाम बनाया है।
और अब आगे देखिए, Swaraj of the Hind Swaraj, यानी Hind Swaraj में स्वराज के बारे में क्या कहा गया है, और ये अलग से क्वेश्चन भी बनेगा। तो अगर स्वराज के बारे में कोई क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है तो आपको ये लिखना है। Swaraj and the method to attain it, Swaraj और मेथड माने तरीके, टू अटेन माने प्राप्त करने के, इसको प्राप्त करने के, वॉज द मेन कंसर्न, यानी मुख्य चिंता का विषय था, चिंतन का विषय था या विचार बिंदु था, ऑफ द Hind Swaraj, यानी ये जो किताब है Hind Swaraj उसका। In chapter 4 of Hind Swaraj, Hind Swaraj के चौथे अध्याय में ही पुट्स फॉरवर्ड, वो हमारे समक्ष रखते हैं अ बेसिक फॉर्मुलेशन, एक मौलिक सिद्धांत, that mere transfer of power, mere माने केवल होता है यानी, और ट्रांसफर माने हस्तांतरण, ऑफ पावर शक्ति का, तो केवल सत्ता का हस्तांतरण फ्रॉम ब्रिटिश हैंड्स यानी अंग्रेजों के हाथों से टू इंडियन हैंड्स भारतीय हाथों में, would not lead to true Swaraj, वो सच्चे स्वराज की ओर नहीं ले जाएगा। ही एड्स, वो आगे कहते हैं, that would be nothing more than having English rule without Englishman. तो अगर ऐसा होता है, सिर्फ सत्ता का हस्तांतरण होता है, तो इसका मतलब होगा कि अंग्रेजों का राज रहेगा विदाउट इंग्लिशमैन, अंग्रेजों के बिना, कि राज तो अंग्रेजों का ही रहेगा, सिर्फ अंग्रेज उसमें नहीं होंगे। इन that case, इस तरीके से ही आर्ग्यूज, वो तर्क करते हैं, इंडिया may be called Hindustan, Bharat को हिंदुस्तान तो कहा जाएगा, बट एक्चुअली, लेकिन वास्तव में इट वुड रिमेन इंग्लिशतान, वो अंग्रेजों का ही देश रहेगा। हैंस, अतः it would not be Swaraj, ये स्वराज नहीं होगा, ऑफ हिज कंसेप्शन, उनके ख्यालों का। एंड इन चैप्टर 14, और चौदहवें अध्याय में, how can India become free, Bharat स्वतंत्र कैसे हो सकता है, ही ट्राइज, वो कोशिश करते हैं टू डिफाइन, परिभाषित करने की, ट्रू स्वराज, सच्चे स्वराज को, बाय सेइंग दैट, ये कहकर के, इफ, यदि, वी, हम, इंडिविजुअल्स, व्यक्ति, बिकेम फ्री, आज़ाद हो गए, इंडिया वुड बी फ्री, तो भारत भी आज़ाद हो जाएगा। यानी पहले व्यक्तियों को इस अंग्रेजी सभ्यता संस्कृति से आज़ाद करना है, तभी हम आज़ाद होंगे। It is in the same vein, ये वी ई आई एन होना चाहिए, यानी इसी रो में वो बोलते हैं दैट ही ओपाइंस दैट, यानी उन आगे उनकी राय ये है, इट इज स्वराज, ये स्वराज होगा, व्हेन वी लर्न, जब हम सीख जाएंगे, टू रूल आवर यानी अपने ऊपर शासन करना। सच अ स्वराज, ऐसा स्वराज ही फर्दर एड्स, वो आगे कहते हैं would have to be experienced, अनुभव किया जाना होगा by each one of us, हम में से प्रत्येक के द्वारा। Gandhi also uses the term Swaraj, Gandhi ji इस शब्द स्वराज का प्रयोग करते हैं फॉर होम रूल और self government for the Indian people, यानी भारतीय लोगों के लिए सेल्फ गवर्नमेंट यानी स्वशासन, होम रूल भी वही है स्वशासन, तो उसके लिए भी स्वराज शब्द का प्रयोग करते हैं। But he makes it clear, लेकिन वो ये बात साफ करते हैं that there is a symbiotic relationship, कि एक सिम्बायोटिक माने सहजीवी रिलेशनशिप संबंध है between Swaraj as self rule of individual Indians and Swaraj as the home rule और self government for the Indian people. के एक स्वराज है जो व्यक्ति का सेल्फ रूल है, यानी हर व्यक्ति का अपने ऊपर नियंत्रण हो, आत्मनियंत्रण हो, स्वशासन हो, और दूसरा इंडियन पीपल का मतलब भारतीय राष्ट्र के ऊपर भी भारतीयों का शासन हो, तो भार-, देश के ऊपर भारतीयों का शासन हो, साथ ही जो भारतीय लोग हैं उनमें से प्रत्येक का अपने ऊपर आत्मनियंत्रण हो, अपने ऊपर खुद का राज हो। तो ये चीज़ें आपको नोट करनी है और अपने आंसर में लिखनी होंगी। इन अदर वर्ड्स, दूसरे शब्दों में होम रूल यानी आत्मशासन या स्वशासन that Indian people would achieve, जो भारतीय लोग प्राप्त करेंगे, वुड बी ट्रू, वो सच्चा होगा, ओनली केवल टू द एक्सटेंट, उस सीमा तक, दे आर सक्सेसफुल, जिस सीमा तक वो सफल होंगे, in being self ruling individuals, यानी अपने ऊपर शासन करने वाले व्यक्तियों के रूप में, यानी जब वो अपने ऊपर आत्मनियंत्रण करेंगे तभी ये जो आ, हम स्वतंत्रता प्राप्त करना चाहते हैं, अपना शासन लागू करना चाहते हैं, वो तभी सफल होगा। In the chapter 15 Gandhi puts forward, यानी 15वें अध्याय में गांधी जी हमारे समक्ष रखते हैं द थीसिस, ये सिद्धांत, दैट द रियल चैलेंज, के वास्तविक चुनौती इज टू फ्री, वो है आज़ाद करना मिलियंस ऑफ आवर पीपल, हमारे लाखों लोगों को, and not simply to change the government, न केवल सरकार को बदलना, यानी अंग्रेजों के हाथ से सरकार छीन कर, सत्ता छीन कर हिंदुस्तानियों के हाथ में देना, ये आज़ादी नहीं है, है ना, बल्कि भारतीयों को बदलना, भारतीयों की मानसिकता को बदलना, उनकी गुलामी की मानसिकता को बदलना, जो कि, अ, अनफॉर्चुनेटली अभी भी कायम है।
तो वो गांधी जी का उद्देश्य था। How could it be achieved, इसको कैसे प्राप्त किया जा सकता है? Not by the use of arms and violence, यानी शस्त्रों या हिंसा के उपयोग के द्वारा नहीं। This is for two reasons, यानी इसकी दो वजह हैं। ही एड्स, वो आगे कहते हैं। वन, पहली, any resort to violent rebellion, violent माने हिंसक, रिबेलियन माने विद्रोह, यानी किसी भी तरीके से यदि हम हिंसक विद्रोह करेंगे, would require thousands of Indians, तो उसके लिए आवश्यकता होगी कि जो हजारों भारतीय हैं बीइंग आर्म्ड, उनको शस्त्रों से सुसज्जित किया जाए, विच इन इटसेल्फ, जो कि अपने आप में is too much of a tall, tall order, यानी जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा कार्य है, यानी करोड़ों भारतीयों को शस्त्रों से सुसज्जित करना अपने आप में बहुत बड़ा काम है। टू, दूसरी बात, मोर इम्पोर्टेंटली, जो ज़्यादा महत्वपूर्ण है, if India resorts to arms, अगर भारत शस्त्रों का सहारा लेगा, the holy land of India, तो भारत की पवित्र भूमि वुड बिकम अनहोली, अपवित्र हो जाएगी। इन द प्रोसेस, इस प्रक्रिया में India would become a land, Bharat एक ऐसा देश बन जाएगा वर्स देन यूरोप, यानी भारत की जो भूमि है वो यूरोप से बदतर हो जाएगी। ही विहेमेंटली रिजेक्ट्स, वो एकदम जोर देकर अस्वीकार करते हैं the use of brute force, the use माने प्रयोग, ऑफ ब्रूट फोर्स यानी जंगली ताकत का, for attaining Swaraj for India, Bharat के लिए स्वराज प्राप्त करने के लिए शक्ति के उपयोग का वो बहिष्कार करते हैं, अस्वीकार करते हैं। ही इंट्रोड्यूसेस न्यू आर्ग्यूमेंट्स, वो नए तर्क देते हैं फॉर सच रिजेक्शन, ऐसी अस्वीकृति के लिए। वन, पहला, there is a close relationship, एक घनिष्ठ संबंध है between the means and the end. तो पहला तर्क वो ये देते हैं कि मीन्स माने होते हैं साधन और एंड माने होता है उद्देश्य, यानी पहला तो उद्देश्य आदर्श होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए, और अच्छे उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए साधन भी अच्छे होने चाहिए। दस, इस प्रकार ही रिजेक्ट्स, वो स्वीकार करते हैं the basic formulations of Indian revolutionaries, जो बेसिक मौलिक फॉर्मुलेशंस, जो ख्याल हैं, सिद्धांत हैं ऑफ इंडियन रिवॉल्यूशनरीज, भारतीय क्रांतिकारियों के, that India could be freed, कि भारत को आज़ाद किया जा सकता है ओनली बाय वायलेंट मीन्स, केवल हिंसक साधनों के द्वारा, both on moral and ethical grounds, यानी नैतिक एथिकल भी नैतिक होता है, तो यानी नैतिक पृष्ठभूमि पर केवल हिंसा के द्वारा ही भारत को आज़ाद किया जा सकता है, ऐसा कुछ क्रांतिकारियों का ख्याल था और गांधी जी इसको अस्वीकार करते थे, इसके विरोध में थे। बिसाइड्स, इसके अलावा ही ऑल्सो रिजेक्ट्स, उन्होंने अस्वीकार किया द मॉडरेट्स व्यू। मॉडरेट्स उदारवादी थे, उनका व्यू क्या था? That Indians Indians could be freed, के भारतीयों को आज़ाद किया जा सकता था by mere supplication and petitioning. केवल सप्लिकेशन माने झुककर याचना करना, भीख मांगना, पेटिशनिंग वही भीख मांगना, यानी अंग्रेजों के सामने रिक्वेस्ट करना, उनसे भीख मांगना आज़ादी की, इसके द्वारा आज़ाद किया जा सकता था। तो ये दोनों ही सिद्धांत गांधी जी के लिए अस्वीकार्य थे। Unless backed by effective sanctions that would be an exercise in futility. Unless यदि न, बैक्ड बाय यानी इसके लिए सहारा मिले, पीछे से सपोर्ट मिले, इफेक्टिव यानी प्रभावी, सैंक्शंस माने प्रतिबंध, दैट वुड बी जो होगा, एन एक्सरसाइज एक प्रक्रिया, इन फ्यूटिलिटी बेकार की, यानी आपको पीछे से चीज़ें प्रतिबंधित भी होनी होंगी। जैसे जो स्वदेशी आंदोलन था उसमें प्रतिबंध अपने ऊपर लगाना होगा कि हम कोई भी विदेशी सामान प्रयोग ना करें, तो सैंक्शंस का मतलब होता है प्रतिबंध, तो प्रभावी प्रतिबंध भी लगाने होंगे अगर आपको आज़ादी प्राप्त करनी है। हैंस अतः India would require passive resistance, Bharat को निष्क्रिय प्रतिरोध की आवश्यकता होगी, बेस्ड जो कि आधारित होगी ऑन लव फोर्स, प्रेम की ताकत पर, और सोल फोर्स या फिर आत्मिक ताकत पर, टू मूव फॉरवर्ड आगे बढ़ने के लिए, on the road to Swaraj, Swaraj के रास्ते पर। In chapter 17 he elaborately dwells on the concept of passive resistance. तो ये चैप्टर आपके सिलेबस में है, इसको आप अगले वीडियो में डिटेल में पढ़ेंगे। तो सत्रहवें अध्याय में वो एलेबोरेटली मतलब विस्तार से, ड्वेल्स ऑन का मतलब होता है विचार करते हैं, on the concept of passive resistance यानी निष्क्रिय प्रतिरोध के सब्जेक्ट पर, विषय पर। एल्बिट सत्याग्रह, वैसे तो एल्बिट का मतलब ऑल दो होता है, इवन दो होता है, यहाँ पर आप कह सकते हैं या फिर सत, या फिर कह सकते हैं, तो सत्याग्रह या फिर पैसिव रेजिस्टेंस पर वो विचार करते हैं चैप्टर 17 में, ये आपको अच्छे से याद रखना है। ही एक्सप्लेन्स, वो व्याख्या करते हैं, समझाते हैं the concept of passive resistance यानी पैसिव रेजिस्टेंस के विषय को एज अ मेथड कि ये एक तरीका है ऑफ सिक्योरिंग प्राप्त करने का, राइट्स अधिकार, by going through personal sufferings यानी व्यक्तिगत तौर पर कष्ट उठाकर आप अधिकार प्राप्त कर सकते हैं, ऐसा गांधी जी का मानना था।
हालाँकि ये बड़ा कठिन है, कुछ लोगों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप कितने कष्ट में जी रहे हैं, तो सामने वाले को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये आगे की बात है और आप, आपके से ये क्रिटिकल questions भी पूछे जाएँगे कि गांधी जी का ये जो मेथड है कहाँ तक अपनाने योग्य है या फिर कहाँ तक सफल है या व्यावहारिक है। Here by implications he justifies the use of soul force on the basis of the concept of relative truth. तो यहाँ वो जस्टिफाई करते हैं आत्मिक शक्ति को और रिलेटिव सापेक्षिक होता है ट्रुथ सत्य, तो एक सापेक्षिक सत्य का उन्होंने सिद्धांत दिया है और आत्मिक शक्ति को वो जस्टिफाई करते हैं। ही फर्दर आर्ग्यूज, आगे वो तर्क करते हैं that passive resistance is not a weapon of the weak, के निष्क्रिय प्रतिरोध कमजोर लोगों का हथियार नहीं है। यानी गांधी जी का जो अहिंसा है वो कमज़ोर लोगों का हथियार नहीं है। आप अहिंसा इसलिए नहीं अपनाएँगे कि आप कमज़ोर हैं, है ना। कहा भी गया है कि क्षमा शोभती उस भुजंग को जिसके पास गरल हो, तो जिसके पास जहर है सांप के पास, वो जब क्षमा करता है तो वो क्षमा होती है। जो खुद ही कमज़ोर है वो किसी को क्या क्षमा करेगा। तो गांधी जी का कहना है कि ये जो पैसिव रेजिस्टेंस है ये वेपन ऑफ द वीक नहीं है, कमज़ोर लोगों का हथियार नहीं है। Rather it is a weapon of the strong, बल्कि ये सशक्त लोगों का हथियार है। ही कंक्लूड्स, वो निष्कर्ष निकालते हैं द एंटायर डिस्कशन, इस पूरे वाद विवाद का, बाय सेइंग, ये कहकर दैट रियल होम रूल, के वास्तविक स्वशासन इज पॉसिबल, संभव है, ओनली थ्रू पैसिव रेजिस्टेंस, केवल निष्क्रिय प्रतिरोध के द्वारा। But he also hastens to add, लेकिन साथ ही वो ये भी कहते हैं that a true passive resistor, कि जो एक वास्तविक निष्क्रिय प्रतिरोध करता है, विल हैव टू ऑब्जर्व, उसको अपनाना होगा परफेक्ट चेस्टिटी, यानी पूर्ण पवित्रता, एडॉप्ट वॉल्यूंटरी पॉवर्टी, साथ ही उसको क्या अपनाना होगा, वॉल्यूंटरी माने स्वैच्छिक, पॉवर्टी माने दरिद्रता, गरीबी, फॉलोइंग ट्रुथ, सत्य का पालन करना होगा, एंड कल्टीवेट फियरलेसनेस, फियरलेसनेस निर्भीकता होती है, उसको अपने अंदर निर्भीकता कल्टीवेट करनी होगी, यानी पैदा करनी होगी। फिर आगे देखिए इंडियन नेशनहुड, तो ये अलग से एक सवाल आ सकता है आपके एग्जाम में कि what are the thoughts of Gandhi on Indian nationhood, या what does Gandhi say about Indian nationhood.
अनदर मेजर कंसेप्ट, एक और मुख्य विचार या विषय, विच ही इंट्रोड्यूसेस, जो वो सामने रखते हैं इन Hind Swaraj, अपनी किताब Hind Swaraj में, is that of the composite nature of Indian nationalism. यानी जो भारतीय राष्ट्रवाद है उसकी कंपोजिट नेचर है, उसकी प्रकृति समष्टिवादी है, यानी सभी लोग उसमें शामिल होते हैं। आ, किसी एक धर्म पर, किसी एक जाति पर, किसी एक ख्याल पर, एक किसी एक कंसेप्ट पर, किसी एक विचारधारा पर, किसी एक आइडियोलॉजी पर भारतीय संस्कृति जोर नहीं देती, Hind Swaraj जोर नहीं देता उनका। In Hind Swaraj, he puts forward the argument that Indian people constituted a nation much before the British came. Gandhi ji का ये मानना है कि अंग्रेज़ों के आने से पहले ही भारतीय लोग एक राष्ट्र के रूप में थे। The coming of the Mohammedans earlier had hardly made any difference. यानी अंग्रेज़ों से पहले मुस्लिम लोग आए थे तो उनके आने से मुश्किल से ही कोई प्रभाव पड़ा to the fact of India being a nation, यानी भारत के राष्ट्र होने में। भारत पहले से राष्ट्र था और मुसलमानों के आने से कोई प्रभाव नहीं पड़ा, उस पर कोई फर्क नहीं पड़ा। और वैसे ही गांधी जी का मानना है कि अंग्रेज़ों के आने से पहले वो एक राष्ट्र था। अंग्रेज़ ये कहते हैं कि हमने तुम्हारे देश को एक राष्ट्र बनाया, उसको यूनाइट किया, लेकिन गांधी जी ऐसा नहीं मानते थे। इन द प्रोसेस, इसी प्रक्रिया में ही आर्ग्यूज, वो तर्क देते हैं that India could not cease to be a nation, कि भारत एक राष्ट्र होना, सीज माने रुकना, कि भारत का राष्ट्र होना नहीं रुक सकता था simply because people belonging to different religions reside here, कि भारत में अलग-अलग धर्मों के मानने वाले लोग रहते हैं, रहते थे। इस बात से तो ये जो तथ्य है, इसकी वजह से आप ये नहीं कह सकते कि भारत एक राष्ट्र के रूप में संगठित नहीं था। पीपल, लोग, विद डिफरेंट रिलीजियस बैकग्राउंड्स, जिनकी अलग-अलग धार्मिक पृष्ठभूमियां थीं, would continue to constitute one nation, वो लोग मिलकर एक राष्ट्र बना सकते हैं, as long as they maintain the principle of non interference, यानी जहां तक वो लोग मेंटेन माने पालन करें द प्रिंसिपल सिद्धांत का ऑफ नॉन इंटरफियरेंस। इंटरफियरेंस दखलंदाजी होती है और नॉन इंटरफियरेंस यानी एक दूसरे के आ, में दखलंदाजी ना करें, इन वन अनदर्स रिलीजन, एक दूसरे के धर्म में। In the process he makes a very profound statement, और इसी प्रक्रिया में वो एक बड़ा गहन कथन कहते हैं, इफ द हिंदूज बिलीव, अगर हिंदू लोगों का विश्वास है that India would be peopled only by Hindus, कि भारत में केवल हिंदू रहेंगे, They are living in dreamland, तो फिर वो एक सपनों की दुनिया में रह रहे हैं। Hindus, Mohammedans, Parsis and Christians, तो ये सारे धर्मों के लोग, who have made India their country, जिन्होंने भारत को अपना देश माना है, आर फेलो कंट्रीमैन, वो मतलब सभी भारत के साथी नागरिक हैं, and they will have to live in unity, और उनको मिलजुल कर रहना होगा, if only for their own interest, अगर वो अपना भी हित चाहते हैं तो सबको एक दूसरे के साथ मिलकर रहना होगा। In no part of the world are one nationality and one religion synonymous terms, यानी संसार के किसी भी भाग में एक देश एक धर्म, ये सिनोनिमस टर्म्स नहीं है, समानार्थी शब्द नहीं है। कोई भी देश ऐसा नहीं है जिसमें केवल एक ही धर्म के लोग रहते हों। Nor has it ever been in India, और ना ही ये कभी भारत में रहा है। एल्सवेयर इन Hind Swaraj, तो और, अ, कई जगहों पर Hind Swaraj किताब में ही रिजेक्ट्स, वो अस्वीकार करते हैं द ब्रिटिश थीसिस, अंग्रेज लोगों के इस सिद्धांत को, that India was never a nation, कि भारत कभी एक राष्ट्र था ही नहीं। रेदर, इसके बजाय it has always been a conglomerate, यानी अंग्रेजों का ये कहना था कि भारत एक कॉन्ग्लोमरेट माने एक समूह रहा है ऑफ डिफरेंट क्रीड्स, अलग-अलग धर्मों का, एंड कम्युनिटीज और समुदायों का। ही असर्ट्स, वो ये कहते हैं that are seers, कि हमारे जो संत महात्मा थे एंड सेजेस साधु थे, लेड द फाउंडेशन, उन्होंने नींव रखी ऑफ आवर नेशनल यूनिटी, हमारी राष्ट्रीय एकता की, एंड इंडियन नेशनहुड और भारतीय राष्ट्रवाद की, बाय एस्टेब्लिशिंग, स्थापित करके, सेंटर्स, केंद्र, ऑफ पिलग्रिमेज, तीर्थ यात्रा के, on the four corners of the of India, Bharat के चारों कोनों पर, यानी भारत के चारों कोनों पर, अ, पिलग्रिमेज सेंटर्स की स्थापना करके, तीर्थ यात्रा के केंद्रों की स्थापना करके उन्होंने भारत को यूनाइट कर दिया था, एक साथ जोड़ दिया था। कश्मीर से कन्याकुमारी, कटक से लेकर अटक तक, है ना, भारत एक संपूर्ण राष्ट्र था। इन द प्रोसेस, इस प्रक्रिया में, दे फायर्ड द इमेजिनेशन, उन्होंने फायर्ड माने चिंगारी जगाई, अ, या फिर प्रेरित किया, इंस्पायर किया द इमेजिनेशन, कल्पना को, ऑफ आवर पीपल, हमारे देश के लोगों की, with the idea of nationhood, राष्ट्रवाद के ख्याल से।
दस, इस प्रकार इन Hind Swaraj Hind Swaraj पुस्तक में Gandhi lays a real foundation. Gandhi ji एक वास्तविक नींव रखते हैं ऑफ़ सेक्युलर नेशनलिज्म। सेक्युलर धर्मनिरपेक्ष होता है और नेशनलिज्म राष्ट्रवाद, तो धर्मनिरपेक्ष राष्ट्रवाद की नींव रखते हैं। फॉर विच, जिसकी खातिर ही लिव्ड, वो जिए, एंड डाइड फॉर, और जिसकी खातिर वो मरे। उनकी हत्या भी इसी खातिर हुई थी कि देश बट चुका था, आज़ादी जिस दिन मिली उसी दिन हमारे देश के दो टुकड़े हो गए। तो जो मुस्लिम्स थे उनके लिए पाकिस्तान बना और हिंदुओं के लिए हिंदुस्तान बना। लेकिन ना तो पाकिस्तान से सारे हिंदू भारत आए और ना ही भारत से सारे मुसलमान पाकिस्तान में गए। और गांधी जी का कहना था हिंदू मुस्लिम भाई भाई, तो <coughs> उनके इस ख्याल से, उनके इस विचार से काफ़ी लोग नाराज़ थे और यही उनकी हत्या का कारण भी बना। फिर देखिए जो अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में, vision of an alternative society. Alternative होती है वैकल्पिक, सोसाइटी समाज, विजन माने एक सपना, तो एक वैकल्पिक समाज का सपना गांधी जी का क्या था, इससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में। Hind Swaraj प्रेजेंट्स, Hind Swaraj, Swaraj प्रस्तुत करता है द ब्रॉड कंटूर्स, ब्रॉड माने विस्तृत, कंटूर आप कह सकते हैं रूपरेखा, ऑफ एन अल्टरनेटिव सोसाइटी, एक वैकल्पिक समाज की। अ न्यू सिविलाइजेशनल फ्रेमवर्क, एक नया, नई सभ्यता, उसका फ्रेमवर्क, फ्रेमवर्क खाका होता है, एक नई सभ्यता का खाका गांधी जी खींचते हैं इन अ रूडिमेंट्री फॉर्म। रूडिमेंट्री मौलिक होती है तो अपनी मौलिक फॉर्म में, उसके मौलिक रूप में। In the chapter dealing with true civilization, जो जिस अध्याय में वो सच्ची सभ्यता का वर्णन करते हैं, ही डिफाइंस इट, उसमें वो इसको परिभाषित करते हैं as that mode of conduct, mode माने तरीका, ऑफ कंडक्ट आचरण का, व्यवहार का, which points out to man the path of duty, यानी वो तरीका जो मनुष्य को उसके कर्तव्य का रास्ता दिखाता है। सच्ची सभ्यता वो है जो मनुष्य को उसके कर्तव्य का रास्ता दिखाए। ही फर्दर एड्स, वो आगे कहते हैं that moral behaviour is nothing, कि नैतिक व्यवहार और कुछ नहीं है, बट टू अटेन, बल्कि प्राप्त करना है मास्टरी ओवर वंस माइंड, अपने दिमाग पर मास्टरी। यानी अगर आप अपने दिमाग के मालिक हैं, दिमाग आपको नहीं चलाता, आप दिमाग को चलाते हैं, तो आप क्या है, पूरी तरीके से मॉरल होंगे, नैतिक होंगे। आपका जो व्यवहार है वो समाज के लिए बेनिफिशियल होगा।
इन द सेम चैप्टर, उसी अध्याय में ही एवर्स, वो कहते हैं दैट द एंशिएंट सिविलाइजेशन, कि प्राचीन सभ्यता fits the bill for being the true civilization, यानी सच्ची सभ्यता होने की हकदार है। जो भारत की प्राचीन सभ्यता है वही सच्ची सभ्यता कहलाने की हकदार है। और यहाँ मतलब गांधी जी की बहुत सारी बातों से हम सहमत नहीं हो पाते हैं, लेकिन ये बात तो काफ़ी हद तक सही है कि भारत की जो प्राचीन संस्कृति थी, सभ्यता थी, वो अपने आप में उसमें सर्वधर्म समभाव था, सभी को समा, एक समावेशी सभ्यता थी, सभी को उसमें ऑल इंक्लूसिव जिसको कहते हैं वैसी सभ्यता थी, तो वो सच्ची सभ्यता थी। टू दैट एंड, और इसी उद्देश्य से ही identifies its core values such as limits to self indulgence in terms of luxuries and pleasures. तो भारतीय सभ्यता में एक जो limits to self indulgence, limits माने सीमाएँ होती हैं और सेल्फ इंडल्जेंस होती है विलासिता, लग्जरीज भी विलासिता होती हैं, प्लेजर्स जो आनंद हैं, जितने भी सुख हैं, सुविधाएँ हैं, विलासिताएँ हैं, उनके, उनकी एक सीमा निर्धारित की गई है, यानी संयम पर जोर दिया गया है, सेल्फ रेस्ट्रेंट पर जोर दिया गया है। Emphasis on ancient profession, rural life and moral control of sages over the kings. तो भारतीय सभ्यता में इन सब चीज़ों पर जोर दिया गया है और मॉरल कंट्रोल माने नैतिक नियंत्रण ऑफ सेजेस, साधुओं का, राजपुरोहित हुआ करते थे, वो गाइडलाइंस दिया करते थे राजाओं को, तो उसको रिकमेंड करते हैं Gandhi ji, moral control of sages over the kings, राजाओं के ऊपर। इट्स कर्ब, कर्ब का मतलब वही कंट्रोल है, ऑन अननेसेसरी कॉम्पिटिटिवनेस, अननेसेसरी अनावश्यक, कॉम्पिटिटिवनेस होती है प्रतिद्वंदता, तो जैसे एक दूसरे से आगे निकलने की जो होड़ है उसको वो अनावश्यक है और उस पर रोक लगाने की ज़रूरत है और इस पर भारतीय सभ्यता में जोर दिया गया है। And preference for small scale technologies and decentralised polity, और इट्स प्रेफरेंस यानी भारतीय संस्कृति में प्रेफर किया गया है, ज़्यादा पसंद किया गया है, ज़्यादा जोर दिया गया है फॉर स्मॉल स्केल टेक्नोलॉजीज, यानी जो लघु उद्योग हैं ग्रामीण स्तर पर, जैसे हर गांव अपने आप में एक पूर्ण इकाई हुआ करता था, हर गांव में आ, कोई भी, यानी आपको जूते बनवाने हैं तो उसके लिए मोची हुआ करते थे, आपको लोहे का कोई सामान बनवाना है तो उसके लिए लोहार हुआ करते थे, तो हर काम गांव में हो जाता था। तो अपने आप में सेल्फ डिपेंड थे सारे गांव, वो गांधी जी को बहुत पसंद था। और डिसेंट्रलाइज्ड पॉलिटी यानी विकेंद्रीकृत व्यवस्था थी, पॉलिटी जो राजनीति थी वो विकेंद्रीकृत थी, यानी गाँव में अगर कोई झगड़ा होता है तो वो ग्राम पंचायत उसका समाधान कर देती थी। वो व्यवस्था गांधी जी उसको रिकमेंड करते हैं। ही एडमिट्स, वो स्वीकार करते हैं that at present modern India is moving away from these old values. वो कहते हैं कि ये जो पुरानी वैल्यूज थी, जो पुराने मूल्य थे, उनसे आधुनिक भारत दूर होता जा रहा है। But he pins his hope, लेकिन उन्होंने अपनी उम्मीद टिकाई हुई है इन द बल्क, यानी मुख्य रूप से of the people of India, Bharat के लोगों पर, रिजाइडिंग इन हिंटरलैंड। हिंटरलैंड माने वो जो दूर दराज के क्षेत्रों में लोग रह रहे हैं, who continue to persist in its hoary tradition, जो आज भी, होरी माने वो जो पुरानी ट्रेडिशन माने परंपराएँ हैं, तो जो दूर दराज के ग्रामीण इलाकों में लोग रहते हैं वो आज भी पुरानी परंपराओं पर टिके हुए हैं और गांधी जी की उम्मीद भी उन्हीं लोगों पर टिकी है। As to who would perform all these onerous tasks, यानी who would perform कौन करेगा, ऑल सारे, दीज ये ओनरस टास्क का मतलब ये जो कष्टदायक काम है ये सारे कौन करेगा, तो इसके लिए गांधी जी क्या करते हैं, ही रिपोजेस हिज फेथ, यानी उनका विश्वास है in the new band of satyagrahis, जो सत्याग्रहियों का नया समूह है, who should play the role of exemplars rather than that of vanguards, तो वो एग्जाम्पलर्स की भूमिका निभाएँगे, यानी खुद इन सब चीजों को फॉलो करके उदाहरण पेश करेंगे बजाय वैनगार्ड्स बन के। वैनगार्ड माने अगुआ होते हैं, मोहरा होते हैं, तो वो खुद इन सब चीजों को अपनाएँगे नए सत्याग्रही और लोगों के सामने एक एग्जाम्पल नजीर पेश करेंगे। देयर आर अदर कंसेप्ट्स, और भी कुछ विषय हैं इन Hind Swaraj, Hind Swaraj में scattered all over the book, जो उस पूरी पुस्तक में बिखरे हुए हैं या हमें पढ़ने को मिलेंगे अगर हम पूरी पुस्तक को पढ़ते हैं। स्वदेशी, जैसे कि स्वदेशी है, ब्रह्मचर्य है, नेचर क्योर यानी जो प्राकृतिक चीज़ें हैं उनसे हम अपना इलाज करें बजाय अंग्रेजी दवाइयाँ खाने के। And new educational and legal system, और नया शैक्षिक और जो लीगल सिस्टम है। Relationship between the means and the end, और मीन्स वही संसाधन ऊपर भी आ चुकी है ये बात तो, और एंड माने उद्देश्य, तो जो साधन है और उद्देश्य है उनके बीच में जो संबंध है ये गांधी जी ने वहां दिखाया है। एंड ड्यूटीज एंड राइट्स, और कर्तव्यों और अधिकारों में जो संबंध है, यानी जब आप कर्तव्यों का पालन करते हैं तो अधिकार आपको मिल ही जाते हैं। Which he elaborates in his later writings, और ये सब चीज़ें उन्होंने अपने बाद के लेखन में भी उन पर जोर दिया है।
At the end of the book और पुस्तक के अंत में ही makes a solemn declaration वो एक डिक्लेरेशन करते हैं, एक उद्घोषणा करते हैं that the rest of his life कि उनका बाकी का जीवन वुड बी डेडिकेटेड समर्पित होगा टू the attainment माने प्राप्ति के लिए of the kind of Swaraj इस प्रकार का स्वराज ही हैड एक्सप्लेन जिसकी उन्होंने यहाँ व्याख्या की है, जिसको इन्होंने यहाँ प्रस्तुत किया है and has actually experienced in his own inner being और जिस स्वराज को उन्होंने स्वयं अपने भीतर महसूस किया है तो उसी को प्राप्त करने के लिए और भारत, पूरे भारत देश की खातिर उसको प्राप्त करने के लिए वो लगे रहेंगे, प्रयास करते रहेंगे, प्रयत्न करते रहेंगे, ये उन्होंने अंत में डिक्लेरेशन किया है, घोषणा की है और वो अंत तक लगे भी रहे इसमें। और अब इसी वीडियो में कुछ मल्टीपल चॉइस questions भी देख लीजिए और वो हमेशा एग्जाम में रहते हैं आपके। पहला क्वेश्चन देखिए, where was Gandhi ji born? ये मैंने आपसे कहा था बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। पोरबंदर गुजरात में वो पैदा हुए थे। अब what was the name of Gandhi father? तो उनके पिता का नाम करमचंद गांधी था। At what age was Gandhi married? तो तेरह साल की उम्र में उनका विवाह हुआ था। What was Gandhi wife name? तो गांधी जी की पत्नी का नाम कस्तूरबा गांधी था। फिर फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, what did Gandhi go to England to study after his father's death? तो अपने पिता की मृत्यु के बाद गांधी जी इंग्लैंड लॉ की पढ़ाई करने गए थे। फिर क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, how old was Gandhi when he went to London? जब लंदन गए गांधी जी तो उनकी अवस्था उन्नीस वर्ष की थी। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, what did Gandhi do after completing his studies in England? तो इंग्लैंड में अपनी पढ़ाई करने के बाद he return home to India immediately, वो तुरंत भारत वापस आए। फिर question number eight, why did Gandhi go to South Africa? South Africa Gandhi ji क्यों गए? To work on a lawsuit, एक मुकदमे के सिलसिले में गांधी जी साउथ अफ्रीका गए। महात्मा मीन्स, महात्मा का मतलब क्या होता है? ग्रेट सोल यानी महान आत्मा। फिर क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, हिंद स्वराज और Indian home rule is a, Hind Swaraj या फिर इंडियन होम रूल क्या है? एक डायलॉग है, यानी एक संवाद के रूप में वो ये किताब लिखी गई है। सारे ही questions अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, तो याद ज़रूर रखिएगा सबको। Hind Swaraj was originally written in, ये बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गुजराती भाषा में मूलतः लिखी गई थी ये किताब। Hind Swaraj was translated into English by, तो अंग्रेजी में ट्रांसलेशन भी खुद गांधी जी ने किया था, ये भी आपको याद रखना है, किसी और ने नहीं किया। आ, फिर Hind Swaraj was first published initially serially in the Indian Opinion, तो इंडियन ओपिनियन में एक सीक्वेंस में ये पब्लिश हुआ, ये 1908 में हुआ। और Hind Swaraj was published in the book form, तो किताब के रूप में ये 1909 में प्रकाशित हुआ। फिर question number 15, Hind Swaraj was banned by the British government, तो अंग्रेजी सरकार में बैन लगा दिया था इस पुस्तक पर 1910 में। फिर हिंद स्वराज कंसिस्ट ऑफ, जरूर याद रखिएगा, 20 चैप्टर्स हैं, 20 अध्याय हैं। फिर question number 17, passive resistance is included in, तो पैसिव रेजिस्टेंस जो चैप्टर है आपका वो Hind Swaraj में इंक्लूडेड है, आपके सिलेबस में है। चैप्टर नंबर 17 ज़रूर याद रखिएगा चैप्टर नंबर। क्वेश्चन नंबर 18 देखिए, the eighteenth chapter in Hind Swaraj is. तो अठारहवां जो अध्याय है एजुकेशन है, ये भी आपके सिलेबस में सत्रहवां और अठारहवां दोनों अध्याय हैं। Question number 19, chapter 17 in Hind Swaraj is. तो सत्रहवां जो अध्याय है वो पैसिव रेजिस्टेंस है। दोनों क्वेश्चन अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट हैं, दोनों चैप्टर आपके सिलेबस में है। गांधी जी वॉज अगेंस्ट, गांधी जी किसके खिलाफ थे? English language के, हाँ खिलाफ थे वो, <laughs> लेकिन English language के खिलाफ गांधी जी थे, इससे हम उनसे सहमत बिल्कुल नहीं हैं। भाई हमारी तो रोजी रोटी भी इसी से चलती है। खैर रोजी रोटी का बात आप छोड़ भी दीजिए तो वो ग्लोबल लैंग्वेज है और इंग्लिश के बिना आप खुद भारतीयों से बात नहीं कर पाएंगे। तमिलनाडु जाएंगे तो कैसे बात करेंगे, तमिल भाषा आपको नहीं आती और हिंदी उनको नहीं आती। तो वो English language के खिलाफ थे, लेकिन असहमति हमारी रहेगी। गांधी जी फेवर्ड, गांधी जी किसके फेवर में थे? Hindi and provincial languages, Hindi भाषा और जो क्षेत्रीय भाषाएं हैं उनके फेवर में थे। तो ये आनी चाहिए आपको, अपनी भाषा ज़रूर आनी चाहिए। आप हिंदी भाषी हैं तो आपको हिंदी का ज्ञान होना चाहिए, किसी भी क्षेत्र के हैं तो उस क्षेत्रीय भाषा का ज्ञान होनी चाहिए, लेकिन अंग्रेजी के खिलाफ नहीं होना चाहिए, अंग्रेजी ज़रूर पढ़नी चाहिए। फिर देखिए next, according to Gandhi ji some Hindu should learn. तो गांधी जी के अनुसार कुछ हिंदुओं को सीखनी चाहिए। तो गांधी जी का मानना था कि हिंदुओं को अरेबिक, अरबी भाषा सीखनी चाहिए। आ, लेकिन हमें नहीं आती, हमें थोड़ी उर्दू ज़रूर आती है। फिर देखिए according to Gandhi ji some Muslims and Parsis should learn. तो गांधी जी के अनुसार कुछ मुसलमानों और पारसियों को सीखनी चाहिए संस्कृत लैंग्वेज। आ, मुझे नहीं लगता बहुत कम लोगों को आती होगी, हाँ हिंदी ज़रूर आती होगी मुसलमानों को और पारसीज को, लेकिन आ, संस्कृत थोड़ी टफ है। फिर a universal language for India should be, तो गांधी जी के अनुसार जो एक यूनिवर्सल लैंग्वेज भारत के लिए होनी चाहिए वो हिंदी होनी चाहिए। हालांकि हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है, लेकिन जैसे साउथ के कुछ स्टेट्स हैं, खासकर तमिलनाडु, तो वहाँ हिंदी का काफ़ी विरोध होता है। तो इसलिए वो ये जो लिंगुआ फ्रैंका नहीं बन पाई है हिंदी भारत में, इंग्लिश में ही बात होती है। फिर देखिए Gandhi ji was in favour of, तो गांधी जी किसके फेवर में थे, पक्ष में थे? वो एथिकल एजुकेशन के, हाँ नैतिक शिक्षा के पक्ष में थे, और होना भी चाहिए, ये तो ज़रूर होना चाहिए। कोई भी आपकी शिक्षा पद्धति हो उसमें नैतिक शिक्षा ज़रूर होनी चाहिए। Gandhi ji was against, Gandhi ji किसके खिलाफ थे? मॉडर्न सिविलाइजेशन इंडिया, भारत में आधुनिक सभ्यता के खिलाफ थे, जिसके खिलाफ हम बिल्कुल नहीं हैं। भाई आधुनिक चीज़ें सीखनी चाहिए आपको, अपनी भारतीय संस्कृति से भी हमको बेहद प्यार है, लेकिन हम आधुनिक सभ्यता भी हमें उसकी, उसका ज्ञान भी होना चाहिए।
फिर देखिए the Indian Opinion was founded, ये कई जगह अलग अलग दे रखा है। यहाँ देखिए इस किताब में आंसर सी दे रखा है और अगर हम आंसर सी लगाते हैं तो ये 1904 होता है, लेकिन विकीपीडिया पर हमने जब इसको देखा तो 1903 दे रखा है। यानी ये जो इंडियन ओपिनियन जर्नल था ये 1903 में इसकी फाउंडेशन रखी गई, यानी इसको शुरू किया गया और ये 1961 तक प्रकाशित हुआ। ये विकीपीडिया पर दिया हुआ है, तो आप जहन में रखिए अपने बुक में, हालांकि इन्होंने 1904 दिया है तो ज़्यादा रिलायबल मुझे लगा 1903 ही है, और आप भी अपने जहन में इसको रखिए और एक दो जगह से और कंफर्म कर लीजिएगा। वैसे अगर हम हमारे सामने आता है तो हम 1903 को ही लगाएंगे। ठीक है, मेरे हिसाब से आज की इस वीडियो में इतना सफिशिएंट है और जो चैप्टर्स आपके सिलेबस में हैं उनको हम अगले वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।